संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रेसिडेंट इलेक्ट Volkan Bozkir ने अगले UNGA अध्यक्ष के रूप में पदभार संभालने के लिए न्यूयॉर्क जाने से पहले अपनी पहली यात्राओं में से एक के रूप में पाकिस्तान को चुना। गौर हो कि वोल्कान TURKEY से हैं, पहले कई बार वे राजनयिक के रूप में पाकिस्तान आ चुके हैं। पाकिस्तान और TURKEY के बीच घनिष्ठ संबंधों को देखते हुए इस दौरे को एक बड़ी कूटनीतिक उपलब्धि माना जा रहा है। इसमें कोई संदेह नहीं था कि राजनयिक TURKEY और पाकिस्तान के द्विपक्षीय संबंधों पर जोर देंगे। साथ ही जैसी उम्मीद थी कि पाकिस्तान वोल्कान के साथ कश्मीर का मुद्दा भी उठाएगा, लेकिन Volkan Bozkir ने इस मामले पर अपने देश TURKEY की स्थिति और संयुक्त राष्ट्र द्वारा उठाए गए रुख पर एक साफ अंतर रखा। Volkan Bozkir ने 1972 के द्विपक्षीय शिमला समझौते की पाकिस्तान को याद दिलाते हुए कहा, TURKEY ने कश्मीर पर कई मजबूत बयान दिए हैं। हालांकि इस क्षेत्र पर संयुक्त राष्ट्र की स्थिति इसके चार्टर और लागू सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के अनुसार नियंत्रित है। ऐसा पहले भी संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ने अपनी यात्राओं के दौरान या फिर दूसरे मौकों पर सभी के सामने व्यक्त किया है। बता दें कि भारत और पाकिस्तान के बीच 1972 का शिमला समझौता, जिसमें कहा गया है कि जम्मू और कश्मीर की अंतिम स्थिति को यूएन चार्टर के अनुसार शांतिपूर्ण तरीके से निपटाना है। साथ ही तीसरे पक्ष की दखल तभी संभव है जब ऐसा दोनों देश चाहते हों। वोल्कान ने कहा कि दोनों पक्षों को समस्या के राजनयिक समाधानों की तलाश करनी चाहिए और यदि जम्मू और कश्मीर का प्रश्न हल किया जाता है तो क्षेत्र में स्थायी शांति तभी संभव हो सकेगी। उन्होंने अंत में कहा कि जम्मू और कश्मीर के विवाद का समाधान दक्षिण एशिया में स्थायी शांति के लिए बेहद ज़रूरी है और राजनीतिक और कूटनीतिक समाधान के जरिए क्षेत्रीय सुरक्षा को बनाए रखा जाना चाहिए। कठिन चुनौतियों को शांतिपूर्ण और संतोषजनक ढंग से सार्थक पारस्परिक जुड़ाव के माध्यम से हल किया जा सकता है।